नमस्कार दोस्तों, कौन कर सकता है एक शानदार, जानदार और अच्छा कमाई देने वाला बिजनेस? एक बिजनेस ऐसा बताऊंगा जिसमें 3 से 4 हज़ार रुपये पर डे कमा सकते हैं। तो जानते हैं इस बिजनेस के बारे में जो कि लेटेस्ट है, नया है और आपको शायद नॉलेज नहीं होगी। तो शुरू से एंड तक देखना वीडियो को दोस्तों, आपके लिए ये शुरू करता हूँ वीडियो को।
Welcome to my channel Sundar sweets में आप सभी का स्वागत है।
दोस्तों एक बिजनेस ऐसा बताता हूँ, देखो किसी भी बिजनेस को आप शुरू करते हैं तो क्या होता है, लाखों रुपए खर्च करने पड़ते हैं। जैसे कि ज़मीन ली जाएगी, फैक्ट्रियों के लिए मशीनें भी ली जाएंगी, स्टाफ भी रखा जाएगा या कच्चा मटेरियल लिया जाएगा जिसका खर्चा कम से कम 15 से 20 लाख रुपए आता है। लेकिन जो बिजनेस मैं बताने जा रहा हूँ वो कम पैसों में बिल्कुल शुरू किया जा सकता है, जो कि 60 रुपये किलो आपको पड़ेगा, मात्र 60 रुपये किलो, और 200 रुपये किलो बिकेगा। वो बिकेगा कैसे ये भी बताऊँगा। लेकिन हम एक बिजनेस फैक्ट्री बताते हैं पेठे की, जो कि पेठा बनाया जाता है, वो क्या रेट पड़ता है हमारे को। अगर फैक्ट्री करते हैं तो थोड़ा सा सस्ता पड़ जाता होगा, लेकिन उसमें सिरदर्दी टेंशन कितनी है, कच्चा मटेरियल लाना, जगह इकट्ठी करनी, या उसका हम मटेरियल जो मशीनें होती हैं, मशीनें, बारदाना, स्टाफ रखना, यानी लाखों रुपए महीने का खर्चा होता है। उसके बाद पता चलता है कि बिजनेस चल नहीं रहा, सेल नहीं हो रही, काम नहीं है। तो आप क्या करेंगे ऐसे बिजनेस में, क्योंकि आपने पैसा भी लगा दिया, बिजनेस भी नहीं चल रहा। तो एक शानदार तरीका और आइडिया बताता हूं आपको, जो कि 3 से 4 हज़ार रुपये आप पर डे कमा सकते हैं। क्योंकि जो पेठा हम बेचते हैं, फैक्ट्री में बनाते हैं, वो होलसेल रेट में 60 रुपए किलो आता है। सभी भाई ध्यान से सुने, 60 रुपए किलो आता है और वो मार्केट में 200 रुपए किलो कैसे बिकेगा? क्योंकि ये आप देख रहे हैं पैकिंग आजकल चल रही है, फैंसी पैकिंग आ रही है, जो कि डब्बे आप देख रहे हैं, ये फैंसी डब्बे बाहर मार्केट से प्रोवाइड हो जाते हैं। ये मिलते कहाँ हैं? सदर बाजार है, आपकी होलसेल मार्केट है, जो कि इस तरीके से डब्बा होता है, ये आप देख लें खूब अच्छी तरह। लेकिन इसको बेचेंगे कैसे 200 रुपए किलो? इसके ऊपर फैंसी स्टिकर लगता है, स्टिकर 10 से 20 पैसे का पड़ता है, आप सदर बाजार से बनवा लें। लेकिन पेठे भी कई डिजाइन के और फैंसी पेठा आते हैं, जो मीठा पेठे की बात कर रहा हूँ, जो कि पेठा होता है आगरा का मशहूर है सबसे ज्यादा, और वहाँ पर 60 से 70 रुपए किलो बढ़िया पेठा मिल जाएगा। लेकिन इसके आप 250 ग्राम, 300 ग्राम, 400 ग्राम के पैकेट बनाकर मार्केट में जो होलसेलर होते हैं बेचेंगे कहाँ पर आप? इसको हर कोई ले सकता है, डेयरी वालों को दे दें, जनरल स्टोर वालों को दे दें, या जो होलसेल की मिठाइयों की दुकान है, रिटेल वाले, हर कोई बेचेगा। आप मार्जिन अच्छा दें उनको भी, और ये 50 रुपए का पैकेट डब्बा आसानी से बिक जाता है। अगर दोस्तों अगर और भी कोई जानकारी इसके बारे में चाहिए तो मुझे कमेंट्स करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं फिर मिलता हूं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके बिजनेस को हर समय ऊंचाइयों तक ले जाने में आपकी हर प्रकार से मदद करूंगा। मुझे कॉल कर।